Welcome to government jobs for you YouTube channel. Himachal Pradesh कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर ने जे ओ ए I T सहित सोलह सौ इकसठ पदों को भरने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर लिया गया है। इनमें से जे ओ ए I T के ग्यारह सौ साठ पद रहने वाले हैं। आपने अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए, क्योंकि लाइक तो बनता है। तो बात करते हैं यहाँ पर पोस्ट वाइज वैकेंसीज की। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा और इसके लिए आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार बीस। अगर बात करें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की, तो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से एक हज़ार छह सौ इकसठ पदों को भरने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इनमें से सबसे ज़्यादा वैकेंसीज रहने वाली है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की, इनके एक हज़ार एक सौ साठ पद भरे जाने वाले हैं। जैसा कि मैंने आपके व्हाट्सएप और आपके कमेंट्स के रिप्लाई में कहा था कि हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग की जो भी नई नोटिफिकेशन आएगी उसमें जे ओ ए I T की पोस्ट रहने ही वाली है और यह कम से कम आठ सौ पोस्ट रहेगी और अधिक से अधिक बारह सौ पोस्ट रहेगी। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह सौ साठ पोस्ट यहाँ पर आ चुकी है। अभी मैं आपको पोस्ट वाइज वैकेंसीज बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से डिपार्टमेंट में ये पोस्ट रहने वाली है, क्या रहेगी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है और लास्ट डेट क्या रहने वाली है। तो यहाँ पर सेकंड पोस्ट रहेगी स्टेशन फायर ऑफिसर की, इसके दो पद भरे जाएंगे। ट्रैफिक इंस्पेक्टर के छह पद भरे जाएंगे। देखिए अभी मैं आपको पोस्ट वाइज बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी क्वालिफिकेशन बताऊंगा, ठीक है। टेक्नीशियंस बॉयलर के दो पद भरे जाएंगे, स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट के सत्रह पद भरे जाएंगे, असिस्टेंट स्टोर कीपर के चालीस पद भरे जाने वाले हैं। अगर आपने अभी तक ये मॉक टेस्ट बाय नहीं किए हैं H P U J O A I T के, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इनको बाय कर सकते हैं। और ये mock test H P S S B मतलब कि जो नोटिफिकेशन में जो पोस्ट अभी आई है ग्यारह सौ साठ पोस्ट, उनके लिए ये मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सिर्फ एक ही डिफरेंस यहाँ पर रहेगा और वो है नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस का। H P U J O A I T में पचासी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और अगर बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर एक सौ सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप इनको बाय कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट की। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर रहेगी स्टेनोटाइपिस्ट की, इसके तेरह पद भरे जाएंगे। इंस्पेक्टर होटल के यहाँ पर चार पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के पंद्रह पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर सिविल के उनतीस वेकेंट पद भरे जाएंगे। असिस्टेंट लाइब्रेरियन के तीन पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर के तीन पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के एक सौ छप्पन पद भरे जाने वाले हैं। इसके अलावा यहां पर जूनियर कैमरामैन के आठ पद भरे जाएंगे। जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के तीन पद भरे जाएंगे। कुक का एक पद भरा जाएगा। असिस्टेंट मैनेजर के पांच पद भरे जाएंगे। सेल्समैन का एक पद भरा जाएगा। वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर के दो पद भरे जाएंगे। सेरिकल्चर इंस्पेक्टर के छह पद भरे जाएंगे। जूनियर ड्राफ्ट्समैन सिविल इलेक्ट्रिकल के नब्बे पद भरे जाएंगे और वेरियस डिपार्टमेंट में क्लर्क के तेरह पद भरे जाएंगे। जूनियर ऑफिसर के एक पद भरा जाएगा। स्टेनोटाइपिस्ट के तीन पद भरे जाएंगे। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के आठ पद भरे जाएंगे। सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर का एक पद भरा जाएगा। जूनियर इंजीनियर सिविल के तेईस पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के पांच पद भरे जाएंगे। जूनियर इंजीनियर सिविल के एक पद भरा जाएगा। ये अलग अलग डिपार्टमेंट के पद रहने वाले हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा।
इसके अलावा यहाँ पर कंप्यूटर ऑपरेटर के पांच पद भरे जाएंगे, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के पांच पद भरे जाएंगे, लेबोरेटरी असिस्टेंट के दो पद, लेबोरेटरी असिस्टेंट का एक पद, साइंटिफिक असिस्टेंट का एक दो पद, बैंडमैन के तीन पद, साइंटिफिक असिस्टेंट का एक पद, कंपनी कमांडर के तीन पद, रजिस्ट्रार का एक पद भरा जाएगा। इन सभी पदों के लिए आवेदन करने की जो स्टार्टिंग डेट रहेगी वो रहेगी छब्बीस सितंबर दो हज़ार बीस से लेकर पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार बीस। अब बात करते हैं यहाँ पर कि कौन कौन से डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज है और पे स्केल क्या रहेगा, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहेगा और कैटेगरी वाइज वैकेंसीज कितनी रहेगी। आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा होगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहां पर बात करते हैं कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के ये पद कौन कौन से विभाग में भरे जाने वाले हैं और उसके बाद बात करेंगे रिमेनिंग पोस्ट के लिए क्या रहने वाली है क्वालिफिकेशन की। और एक जरूरी सूचना उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जिन्होंने पोस्ट कोड सात सौ सत्ताईस के लिए अप्लाई किया था, जिन्होंने अप्लाई किया था post code seven two seven के लिए, उनको दोबारा से आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपने अगर post code seven two seven के लिए आवेदन किया था लास्ट ईयर तो आपको अब दोबारा से इसके लिए आवेदन नहीं करना होगा। तो बात करते हैं यहाँ पर कि कौन कौन से वो विभाग रहने वाले हैं। तो फिशरीज में यहाँ पर पंद्रह पद भरे जाएंगे, हॉर्टिकल्चर में दो पद भरे जाएंगे, इलेक्शन में आठ पद भरे जाएंगे, स्टेट ऑडिट में दो पद भरे जाएंगे, हिमाचल प्रदेश स्टेट सिलेक्शन कमीशन में पाँच पद भरे जाने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर इलेक्ट्रियल इंस्पेक्टरेट में चार पद भरे जाएंगे, इकोनॉमिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स में यहाँ पर तीन पद भरे जाएंगे, टेक्निकल एजुकेशन में उनसठ वेकेंट पद भरे जाएंगे, स्टेट कोऑपरेटिव मिल्क प्रोड्यूसर में तेरह पद भरे जाने वाले हैं, H P state council for child welfare में दो पद भरे जाएंगे, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड में तीन पद भरे जाएंगे, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी में तीन पद रहेंगे, फॉरेंसिक सर्विसेज में दो पद रहेंगे, डिविजनल कमिश्नर शिमला में तीन पद भरे जाएंगे, इन्वायरमेंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी में तीन पद भरे जाएंगे, जनरल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन लिमिटेड में नौ पद रहेंगे। इसके अलावा पी सी एस में सात पद भरे जाएंगे, लैंग्वेज एंड कल्चर में तीन पद भरे जाएंगे, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में बयालीस वेकेंट पद भरे जाएंगे, जल शक्ति विभाग में इकतालीस वेकेंट पद भरे जाएंगे, पंचायती राज विभाग में चौदह वेकेंट पद भरे जाएंगे, सक्षम गुड़िया बोर्ड में एक पद भरा जाएगा, यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स में आठ पद भरे जाएंगे, एम सी धर्मशाला मतलब कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन धर्मशाला में दो पद भरे जाएंगे, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी में पांच पद भरे जाएंगे, सेटलमेंट ऑफिसर कांगड़ा में तीन पद भरे जाएंगे, टाउन एंड कंट्री प्लानिंग में उन्नीस वेकेंट पद भरे जाएंगे, बद्दी बरोटीवाला नालागढ़ डेवलपमेंट में तीन पद भरे जाने वाले हैं, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट में उनतालीस वेकेंट पद भरे जाएंगे, एग्रीकल्चर में पैंतालीस वेकेंट पद भरे जाने वाले हैं, टूरिज्म एंड सिविल एविएशन में बारह पद भरे जाएंगे, अर्बन डेवलपमेंट में सत्ताईस वेकेंट पद भरे जाएंगे और ये सारे सारे पद यहाँ पर जनरल अनरिजर्व रहने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर ट्राइबल डेवलपमेंट में तीन पद भरे जाने वाले हैं, H P building and other construction workers welfare board में बारह पद भरे जाने वाले हैं, प्रोसिक्यूशन में ग्यारह पद भरे जाएंगे, डी सी ऑफिस कुल्लू में छह पद भरे जाएंगे, H P state handicraft and handloom corporation में तीन पद भरे जाएंगे, इंडस्ट्रीज में सात पद रहेंगे, H P state youth board में एक पद रहेगा, एचपी स्पोर्ट्स काउंसिल में एक पद भरा जाएगा, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन शिमला में सत्रह पद भरे जाएंगे। हिपा में छः पद भरे जाएंगे। रेवेन्यू रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन में तीन पद भरे जाएंगे। डिविजनल कमिश्नर मंडी में एक पद भरा जाएगा। अर्बन डेवलपमेंट में एक पद भरा जाएगा। Empowerment of S Cs, O B Cs, minorities and specially abled में अट्ठाईस वेकेंट पद भरे जाने वाले हैं। हायर एजुकेशन में तीन सौ नब्बे वेकेंट पद भरे जाने वाले हैं और यहाँ पर सबसे ज़्यादा पद भरे जाने वाले हैं। H P council for science tech and environment में चार पद रहेंगे। डी सी ऑफिस सिरमौर में चौबीस वेकेंट पद रहने वाले हैं। ट्रांसपोर्ट में तीन पद रहेंगे। रूरल डेवलपमेंट में पंद्रह पद रहेंगे। एडवाइजर प्लानिंग में छह पद रहेंगे। Food civil supplies and consumer affair में पंद्रह पद रहेंगे। ट्रेजरी अकाउंट्स एंड लॉटरीज में चालीस पद यहाँ पर रहने वाले हैं। कॉर्पोरेशन में दो पद रहेंगे। डी सी ऑफिस शिमला में पंद्रह पद रहेंगे। हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर में बानवे वेकेंट पद रहेंगे। आयुर्वेदा में सत्रह वेकेंट पद रहेंगे। एडवोकेट जनरल में तीन पद रहेंगे। यहाँ पर कुल मिला के ग्यारह सौ तैंतीस पद रहेंगे जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस होंगे और इसके अलावा यहाँ पर रेगुलर बेस भी रहने वाले हैं जो कि एक्साइज एंड टैक्सेशन में रहने वाले हैं। यहाँ पर सत्ताईस वेकेंट पद रहने वाले हैं और कुल मिला के ग्यारह सौ साठ पद भरे जाएंगे जो कि जे ओ ए I T के रहने वाले हैं। यहाँ पर बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। अगर बात करें यहाँ पर जूनियर ऑफिस असिस्टेंट I T की, तो इसके लिए आप कम से कम बारहवीं पास होने चाहिए। अगर आप बारहवीं पास नहीं है और आपने दसवीं पास किया हुआ है, साथ में आपने I T I का डिप्लोमा किया हुआ है in the trade of information technology, तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और साथ में आपकी यहाँ पर computer typing speed thirty words per minute होनी चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज में और पच्चीस वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए आपकी हिंदी लैंग्वेज में। अब यहाँ पर बात करते हैं सेकंड जो पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है जो कि स्टेशन फायर ऑफिसर की, post code eight one eight. इसके लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए बी ई की फायर में और ये डिग्री आपकी होनी चाहिए national fire services college Nagpur या graduate of the institution of fire engineering India New Delhi. और अगर बात करें यहाँ पर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, आपकी चेस्ट अस्सी सेंटीमीटर होनी चाहिए, आपकी आई साइट सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए विदाउट ग्लासेस, आपका वेट बावन के जी होना चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट की जो कि रहेगी ट्रैफिक इंस्पेक्टर की। इसके लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपको यहाँ पर वर्ड प्रोसेसिंग का नॉलेज होना चाहिए, मतलब कि आपको कंप्यूटर यूज़ करना आना चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर टेक्निकल टेक्नीशियंस बॉयलर की, तो इसके लिए आप B class boiler attendant certificate आपके पास होना चाहिए जो कि इशूड होता है चीफ इंस्पेक्टर ऑफ बॉयलर से। नेक्स्ट यहाँ पर स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट का, तो इसके लिए आप बी कॉम होने चाहिए या आप B S C B A with economics mathematics statistics, आपका ये एक सब्जेक्ट ये होना चाहिए आपके ग्रेजुएशन में। नेक्स्ट यहाँ पर असिस्टेंट स्टोर कीपर, तो इसके लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपके पास एक वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन का। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका स्टेनोटाइपिस्ट, तो इसके लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपकी यहाँ पर शॉर्ट हैंड स्पीड बहुत अच्छी होनी चाहिए। इंग्लिश लैंग्वेज में साठ वर्ड पर मिनट एंड हिंदी में साठ वर्ड पर मिनट आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। अगर बात करें कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में आपकी स्पीड इंग्लिश में पच्चीस वर्ड्स पर मिनट और हिंदी में पच्चीस वर्ड्स पर मिनट आपकी ये स्पीड होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर है इंस्पेक्टर होटल, तो यहाँ पर आप ग्रेजुएट होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इन होटल मैनेजमेंट में। नेक्स्ट आपका है post code eight two five junior engineer mechanical, तो इसके लिए आपके पास डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग की या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है junior engineer civil, post code eight two six, तो इसके लिए आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियरिंग का, सिविल इंजीनियरिंग का, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट कोड यहाँ पर है असिस्टेंट लाइब्रेरियन का, इसके लिए आप दसवीं पास होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस का और दो वर्ष का आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। Post code eight two eight junior engineer, आपके पास डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या सिविल इंजीनियरिंग या डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, ये आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। Post code eight two nine junior engineer electrical, इसके लिए आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग का। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर है post code eight three zero junior cameraman, इसके लिए आप दसवीं पास होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए फोटोग्राफी का और कम से कम दो वर्ष का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए मोशन पिक्चर या वीडियोग्राफी का। Next post code eight three one junior scale stenographer, आप यहाँ पर बारहवीं पास होने चाहिए और आपकी जो स्पीड है शॉर्ट हैंड की वो अस्सी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज में और सत्तर वर्ड पर मिनट होनी चाहिए हिंदी लैंग्वेज में। कंप्यूटर पर आपकी स्पीड बहुत अच्छी होनी चाहिए, इंग्लिश में चालीस वर्ड्स पर मिनट और हिंदी में तीस वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। Post code eight three two cook की ये पोस्ट रहेगी, इसके लिए आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए केटरिंग एंड फूड क्राफ्ट का। Next post code eight three three assistant manager technical, तो इसके लिए आप बी टेक होने चाहिए टेक्सटाइल में। Post code eight three four salesman, आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए सेल्स मैटर्स का। अगर बात करें यहाँ पर एग्जामिनेशन पैटर्न की, specially post code eight one seven जो कि जे ओ ए I T का रहेगा, यहाँ पर एक सौ सत्तर में से एक सौ बीस क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे जाएंगे और पचास क्वेश्चन आपके यहाँ पर जी के हिमाचल, जी के इंडिया यहाँ से पूछे जाएंगे। तो आपके लिए मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाकर उसको बाय कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फीस यहाँ पर रहेगी three sixty rupees for general and one twenty rupees for reserve. इसके लिए आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार बीस। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर आप इसके लिए अपना आवेदन अभी कर सकते हैं।